क्या ब्लड शुगर के मरीज गुड खा सकते हैं और खा सकते हैं तो कितना खा सकते हैं क्या गुड खाने से ब्लड शुगर नहीं बढ़ता है और क्या चीनी खाने से ब्लड शुगर बहुत जादा बढ़ता है इस तरह के बहुत सारे सवाल लोगों के मन में रहते हैं और इसक का सकते हैं क्योंकि ये तो नेचुरल चीज है तो यहां मैं आपको उन तत्यों को समझाने की कोशिश करूँगा scientific अधार पे कि आपको या diabetic मरीजों को गुड़ खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए चीनी खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए चीनी ये लिए और मिटी चीजों के लिए तो वैसे भी diabetic patients को मनाई करके रखते हैं कि नहीं खाना है लेकिन गुड़ को लेके फिर भी एक संदे की स्थिती बनी हुई है कुछ लोग उसको खाने का preference देते हैं कुछ लोग उसको मना करते हैं तो पहले समझ लेते हैं कि एक्चुली गुड़ बनता कैसे है गुड़ बनानी के लिए भी जो गन्ना होता है जिसको शुगर केन कहते हैं उसको बड़े बड़े बरतरों में डालके उसके रस को उबालते रहते हैं आप यह मानके चलें कि एक तरीके से जो रस के अंदर पानी था उसको निकाल देते हैं और जो बाकी मिठास रह जाती है उसको हम फिर इकट्टा कर लेते हैं गुल के अंदर करीब 10-11% तक मोश्यर होता है या नमी होती है और बाकी जो है उसमें कुछ मिनरल्स होता है विटामिस भी होता है और यह मिनरल्स और विटामिस डेफिरिटली बहुत फायदेगी चीज है और बाकी जो मातर है वो कुछ 80-90% जो है वो मीठा ही होता है तो चीनी की बात करें, तो चीनी को और एक step आगे कर लिया जाता है, उसको भी गन्ने से, चोकंदर से इनी चीज़ों बनाया जाता है, लेकिन उसको refined किया जाता है, और उसको उतना refined किया जाता है, कि उसके अंदर जो बाकी minerals थे, vitamins थे, वो भी निकाल दिया जाता है, इसलिए उसका color white हो जाता है मगर उसमें जो मिठास है वो यह मान के चले कि 99% होती है तो यह तो हम मान सकते हैं कि भी चले यहाँ पे 10% का अंतर है गुड़ में 10% की मिठास काम होती है और चीनी में 10% की मिठास साधा होती है क्यों जो refined sugar है वो नुकसान करती है उसको पचाने के लिए में बहुत मैनत करनी पड़ती है और बहुत सारे minerals और vitamins जो हमारे शेरीर के है वो यह चीनी इस्तमाल करती है तब जाके अंदर यह शूक्रोज जो है वो ग्लुकोज बनता है और जादा मैनत करनी पड़ती है हमारे शेरीर को तो आप किरपिया करके गुड का इस्तमाल ना करें diabetic patients खासतोर से और जो 9 non-diabetic लोग हैं उनको लिए गुड बहुत फायदे की चीज़ है खाने के बाद थोड़ा बहुत आप इस्तमाल कर सकते हैं आप energies को burn करें आप calories को burn करें और गुड का इस्तमाल करें वो digestion को मदद करता है उसके अंदर minerals भी होते है विटामिस भी होते है तो जो लोग non-diabetic हैं जिनको blood sugar की बिमारी नहीं है वो गुड बिलकुल खा सकते हैं खाना चाहिए फायदे की चीज़ है मैं देखोंगा आप चाय और जो दूद पीते हैं चीनी के साथ चीनी बन करके आप गुड शकर या जगरी का इस्तमाल कर सकते हैं non-diabetic लोग लेकिन diabetic patients के लिए गुड भी उतना ही आने कारक है जितना चीनी या चीनी से बनी दूसरी मिठाईया अगर diabetic patients कुछ मीठे जैसी चीज खाना चाते हैं कभी तो फलों का आप इस्तमाल कर सकते हैं फल के स्वाद से अपने मीठे बन का स्वाद ले सकते हैं लेकिन उन में भी बहुत मीठे फल आप बिलकुल भी ना खाएं वो आपके लिए नुकसान दे हो सकते हैं तो ये भरांती को अपने मन से निकाल दे कि गुड एक natural पदार्त है तो diabetes में नुकसान नहीं देगा वो भी उतना ही नुकसान देगा और गुड खाने से आपका blood sugar का level एकदम से बढ़ जाएगा तो इसलिए इस बात को इस सला को गांट बांद ले कि diabetic लोग करपिया करके गुड बिलकुल ना खाएं वो उनके लिए बहुत जादा नुकसान दे है जैसे चीनी नुकसान करती है तो मुझे अमीद है मेरे diabetic बाई लोग को ये जानकारी पसंद आये होगी उनके काम की रही होगी और इससे बहुत सारे लोग को फायदा मिलेगा इसलिए इस वीडियो को वाइटली लोग को शेयर करें ज़्यादे से ज़्यादे लोग इसका फायदा उठा सकें और अगर आपको ये जानकारी और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद